चलिए हम लोग आज पढ़ेंगे रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल। देखो बाबू, सन 1911 ईस्वी में एक रदरफोर्ड नामक वैज्ञानिक ने अपने अल्फा किरण प्रयोग के आधार पर एक मॉडल तैयार किए, जिसे रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल अथवा नाभिकीय मॉडल कहते हैं। थोड़ा सा यह चर्चा कर दे कि अल्फा किरण प्रयोग क्या था। देखो, सबसे पहले उन्होंने रदरफोर्ड न वैज्ञानिक ने एक स्वर्ण धातु की पतली पन्नी पर, एक स्वर्ण धातु की पतली पन्नी पर उन्होंने अल्फा कण का बौछार किया। अल्फा कण का उस कणों को उस पर डाला। जब देखा डाल करके तो इसके देखिए उन्होंने क्या किया था रदरफोर्ड न वैज्ञानिक ने, देखिए यह ऋणावेश है, ये धनावेश है। उन्होंने क्या किया कि अल्फा किरण प्रयोग में उन्होंने स्वर्ण धातु की पतली पन्नी पर अल्फा कण का बौछार किया, तो देखा कि अधिकांश अल्फा कण जो होते हैं सीधे निकल जाते हैं। जब अधिकांश अल्फा कण सीधे निकल जाते हैं तो उन्होंने माना कि परमाणु का अधिकांश भाग खोखला है। कुछ अल्फा कण देखा गया कि उन्होंने कुछ धनावे अल्फा कण जो होते हैं किसी कोण पर क्या होते हैं, विचलित हो जाते हैं। उन्होंने माना कि लग रहा है कि इसके बीच में कुछ धनावेशित भाग है जो अति सूक्ष्म स्थान घेरे हुआ है, जो क्या है, अति मजबूत है, जो यहाँ पे अल्फा कण उसको भेद नहीं पाती है। इसीलिए कहा कि जहाँ जहाँ से किरण रिटर्न हो जाती है वही कोण क्या है, नाभिक है। तो यहाँ पे इसका नाम क्या रखा उन्होंने, नाभिक रखा। उन्होंने बताया कि अधिकांश अल्फा कण सीधे निकल जाता है तो माना कि परमाणु का अधिकांश भाग खोखला है। कुछ कण जो होते हैं जा रहे हैं और कुछ एंगल पर मुड़ करके चले आ रहे हैं, तो मान रहा है कि लग रहा है इसके अंदर कुछ एक सूक्ष्म स्थान है जहां पे धनावेशित भाग है, उसी को क्या कहा उन्होंने, नाभिक कहा। इसी प्रयोग के आधार पर, इस अल्फा किरण प्रयोग के आधार पर रदरफोर्ड न वैज्ञानिक ने जब ये परमाणु मॉडल तैयार किया तो उन्होंने कुछ विशेषताएं बताया। उन्होंने कहा कि जो परमाणु होता है वो अति सूक्ष्म परमाणु जो होता है वह एक विद्युत उदासीन कण होता है, उस पर किसी प्रकार का कोई आवेश नहीं होता है। उन्होंने बताया कि जो कोई भी परमाणु जो होता है वह जो है कि दो भागों से मिलकर बना होता है। उन्होंने बताया कि कोई भी परमाणु दो भागों से मिलकर बना होता है, एक होता है धनावेशित भाग और दूसरा क्या होता है, ऋणावेशित भाग। उन्होंने कहा कि जो धनावेशित भाग होता है उसे हम नाभिक कहते हैं। उसे क्या कहते हैं, नाभिक कहते हैं।
और कहा कि नाभिक के अंदर क्या होता है? प्रोटॉन। नाभिक में क्या होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होते हैं। और नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन जो होता है अपनी अपनी कक्षाओं में क्या करते हैं? चक्कर वो लगाते हैं। ऐसे में उन्होंने कहा कि कोई भी परमाणु जो होता है दो भागों से मिलकर बना होता है, एक होता है धनावेशित भाग, दूसरा क्या होता है? ऋणावेशित भाग। उन्होंने बताया कि जो ऋणावेशित भाग में इलेक्ट्रॉन होता है और धनावेशित भाग में प्रोटॉन होता है। उन्होंने बताया प्रोटॉनों और यहाँ पे प्रोटॉनों और जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है? समान होती है, बराबर होती है, ठीक है। तभी तो परमाणु क्या होता है? एक विद्युत उदासीन कण होता है। परमाणु क्या होता है? एक विद्युत उदासीन कण होता है। अब ये ध्यान देना यहाँ पे कि यहाँ पे परमाणु के नाभिक में बाबू याद रखना प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन और नाभिक के चारों ओर क्या करते हैं? इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन होते हैं। इन्होंने अपने अल्फा किरण प्रयोग के आधार पर जो मॉडल तैयार किया था उसमें बताया कि परमाणु एक विद्युत उदासीन कण होता है जो दो भागों से मिलकर बना होता है, एक होता है धनावेशित भाग, दूसरा क्या होता है? ऋणावेशित भाग। धनावेशित भाग में प्रोटॉन, ऋणावेशित भाग में इलेक्ट्रॉन होता है। और इलेक्ट्रॉन जो होता है परमाणु नाभिक के चारों ओर अपने अपने कक्षाओं में क्या करते हैं? चक्कर वो लगाते हैं। जब इन्होंने अपने परमाणु मॉडल को बनाकर तैयार कर दिया तो इनके परमाणु मॉडल के अंदर में कुछ कमियां थी। कमियां क्या थी? इन्होंने बताया कि परमाणु नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन जो है अपनी ऊर्जाओं का उत्सर्जन करते हुए चक्कर लगाते हैं। अब ये बताइए कि परमाणु नाभिक के चारों इलेक्ट्रॉन अपनी ऊर्जा को बांटते हुए खर्च करते हुए चक्कर लगाएगा, एक समय ऐसी अवस्था आ जाएगी कि इलेक्ट्रॉन की त्रिज्या घटती जाएगी, घटती जाएगी और इलेक्ट्रॉन इतना छोटा हो जाएगा, इतना कमजोर हो जाएगा कि नाभिक में गिर जाएगा। ये नाभिक में गिर जाएगा, परमाणु क्या हो जाएगा? विनाश हो जाएगा, अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। तो उन्होंने ये बात उन्होंने सही नहीं बताया था कि उन्होंने ये बात बता दिया कि नाभिक के चार इलेक्ट्रॉन अपनी अपनी कक्षाओं में ऊर्जा को उत्सर्जन करते हुए चक्कर लगाते हैं, एक कमी थी उनकी। अब बताइए आप दिन भर काम करोगे, खाना नहीं खाओगे, क्या दिन चलोगे? ठीक है, वो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो है अपनी ऊर्जा को बांटते हुए चलेगा, बांटते हुए ऊर्जा उत्सर्जन करेगा, उत्सर्जन करते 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 इतना कमजोर हो जाएगा, इतना उसकी परमाणु त्रिज्या घट जाएगी, अंत में वो क्या करेगा? परमाणु को नाभिक में गिर जाएगा और परमाणु क्या हो जाएगा? विनाश हो जाएगा। तो इनकी कमियों को एक वैज्ञानिक आते हैं नील्स बोर। नील्स बोर नामक वैज्ञानिक ने परमाणु मॉडल रदरफोर्ड के नाभिकीय मॉडल अथवा परमाणु मॉडल कमियों को किसने दूर किया? नील बोर नाम या नील्स बोर लिख सकते हो। नील्स बोर नामक वैज्ञानिक ने क्या किया? इन कमियों को दूर किया, या कहीं नील बोर भी लिखता है, ठीक है।
उन्होंने कमियों को दूर किया तो बताया कि परमाणु जो नाभिक होता है वो भी बताया कि यह दो भागों से मिल करके बना होता है। परमाणु जो होता है दो भागों से मिलकर बना होता है, एक होता है धनावेशित भाग, दूसरा क्या होता है ऋणावेशित भाग। लेकिन परमाणु यहां पे धनावेशित भाग में बताया कि प्रोटॉन है और इसमें क्या है इलेक्ट्रॉन है। उन्होंने बताया कि परमाणु नाभिक के चारों ओर अनेक वृत्तीय कक्षाएं होती हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन सभी कक्षाओं में चक्कर वो नहीं लगाता है। ये नील बोर कह रहे हैं कि परमाणु, ठीक है भाई, परमाणु दो भागों से मिलकर बना हुआ है, एक धनावेशित और एक ऋणावेशित है, लेकिन परमाणु नाभिक के चारों ओर रदरफोर्ड ने कहा कि अपनी ऊर्जा का उत्सर्जन करते चक्कर लगाते हैं अपनी अपनी कक्षाओं में, लेकिन इन्होंने बताया कि परमाणु नाभिक के चारों ओर अनेक कक्षाएं होती है, अनेक वृत्तीय कक्षाएं होती हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन सभी कक्षा में चक्कर नहीं लगाता है, वह उसी कक्षा में चक्कर लगाता है जिसका कोणीय संवेग, जिसका कोणीय संवेग N H upon two pi का पूर्ण गुणज हो, उसी कक्षा में चक्कर वो लगाएगा। यानी इलेक्ट्रॉन उसी कक्षा में चक्कर लगाता है जिसका कोणीय संवेग, कोणीय संवेग का सूत्र होता है एम we are बराबर सूत्र होता है N H upon two pi. और नील बोर ने जब रदरफोर्ड की परमाणु मॉडल कमियों को दूर किया तो कैसे दूर किया था? प्लांक के, प्लांक के क्वांटम, प्ला, प्लांक के क्वांटम सिद्धांत के आधार पर ही रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की कमियों को नील बोर ने दूर किया। पूछता है परीक्षा में कि नील बोर ने रदरफोर्ड की परमाणु नाभिक की कमियों को या मॉडल कमियों को किसके सिद्धांत से, किसके नियम से दूर किया? तो प्लांक के क्वांटम सिद्धांत से नील बोर वैज्ञानिक ने रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल कमियों को दूर किया और बताया कि परमाणु नाभिक के चारों ओर अनेक वृत्तीय कक्षाएं होती हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन सभी कक्षा में चक्कर वो नहीं लगाते हैं। इलेक्ट्रॉन सिर्फ उसी कक्षा में चक्कर लगाता है जिसका कोणीय संवेग एम we are जो है वो N H upon two pi का पूर्ण गुणज हो। अब बात करते हैं सर जी यम क्या है। देखो बाबू, यम जो होता है ना, यह इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है। क्या है? इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान। कोई बताएगा कितना होता है?
इलेक्ट्रॉन द्रव्यमान कितना होता है? नौ दशमलव एक गुणे दस के पावर माइनस इकतीस घात किलोग्राम इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होता है। इसके बाद भी क्या है? इलेक्ट्रॉन का वेग लगभग प्रकाश के वेग से क्या करता है? चक्कर लगाता है। इलेक्ट्रॉन का वेग हो गया। आर जो होता है नाभिक की त्रिज्या होती है। आर क्या है? नाभिक की त्रिज्या होती है। यन क्या है? कक्षकों की संख्या है। क्या है? कक्षकों की संख्या। पहला कक्षा, दूसरा कक्षा, तीसरा कक्षा, ठीक, कक्षकों क्या होती है? संख्या होती है। अब यहाँ पे यच, यच को जान देना यही मैंने, यच जो होता है प्लांक नियतांक होता है, प्लांक नियतांक होता है। अब प्लांक नियतांक यच का मान कितना होता है? छह दशमलव तीन चार, छह दशमलव छह, छह दशमलव तीन चार गुणे दस के पावर कितना होता है? माइनस चौंतीस का छह दशमलव छह होता है इसका मान,
वीडियो काटे
छह दशमलव छह होता है, छह दशमलव छह तीन होता है, ठीक है, छह दशमलव छह होता है गुणे दस के पावर कितना होता है? माइनस चौंतीस का। मात्रा क्या होता है? जूल सेकेंड। यह इस प्लांक नियतांक का क्या होता है? मान होता है। आगे समय यही जो है बाबू नील बोर अथवा बोरबरी का परमाणु मॉडल है। एक बार फिर ध्यान सुनिएगा, सन उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में रदरफोर्ड नामक वैज्ञानिक ने अल्फा किरण प्रयोग के आधार पर एक परमाणु मॉडल तैयार किया, जिसे परमाणु मॉडल अथवा नाभिकीय मॉडल कहते हैं। उन्होंने बताया कि परमाणु जो होता है एक विद्युत उदासीन कण होता है जो दो भागों से मिलकर बना होता है। एक होता है धनावेशित भाग, दूसरा क्या होता है ऋणावेशित भाग। उन्होंने बताया कि धनावेशित भाग में प्रोटॉन होता है और ऋणावेशित भाग में इलेक्ट्रॉन होता है। उन्होंने बताया कि परमाणु के नाभिक जो होता है उसके चारों अनेक कक्षाएं होती हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन जो होता है अपनी ऊर्जाओं का उत्सर्जन करते हुए चक्कर वो लगाता है। अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन अपनी ऊर्जा का उत्सर्जन करते हुए चक्कर लगाएगा बाबू, एक समय ऐसा आएगा कि परम उस इलेक्ट्रॉन की जो त्रिज्या होती है घटती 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 छोटा हो जाएगी, सूक्ष्म हो जाएगा, कमजोर हो जाएगा, अन्य परमाणु में नाभिक में क्या हो जाएगा? गिर जाएगा, परमाणु क्या हो जाएगा? विनाश हो जाएगा या परमाणु का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। इन कमियों को नील बोर नामक वैज्ञानिक ने प्लांक के क्वांटम सिद्धांत से दूर किया और उन्होंने बताया कि परमाणु, ठीक है बात सही है कि दो भागों से मिलकर बना होता है, धनावेशित और ऋणावेशित, लेकिन परमाणु नाभिक के चारों ओर अनेक वृत्ति कक्षाएं होती हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन सभी कक्षाओं में चक्कर वो नहीं लगाता है। इलेक्ट्रॉन उसी कक्षा में चक्कर लगाता है जिसका कोणीय संवेग N H upon two pi का पूर्ण गुणज हो, जहां पे भी क्या होता है, जहां इलेक्ट्रॉन का वेग है, यम क्या है द्रव्यमान, आर त्रिज्या, एच प्लांक नियतांक, बाबू टू पाई क्या होता है, एक बार इलेक्ट्रॉन एक चक्कर घूम जाएगा, तीन सौ साठ अंश से क्या करता है, घूम जाता है, अर्थात टू पाई कोण से क्या हो जाएगा, घूम जाएगा। उन्होंने यह भी बात बताया कि अगर इलेक्ट्रॉन अपनी कक्षा में यानी कोणीय संवेग कक्षा में चक्कर लगा रहा है, अगर उसको कहीं से ऊर्जा मिल जाती है तो अपनी कक्षा को छोड़ करके ऊपरी कक्षा में क्या करता है, कूद जाता है कुछ समय के लिए, कुछ कम से कम टेन टू पावर माइनस टेन सेकेंड के लिए वो चला जाता है। और ये ऊर्जा समाप्त होती है फिर अपने पहले कक्षा में क्या करता है, वो आ जाता है। जब जाता है ऊपर ना, उसे कहते हैं उत्तेजित अवस्था। क्या बोलेंगे उसको?